ब्लॉगिंग से पैसा कैसे कमाएं? आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो बिल्कुल बिगनर्स के लिए बना रहा हूँ। अगर आपको आइडिया है, नॉलेज है गूगल एडसेंस एफिलिएट मार्केटिंग और जो मैं पॉइंट्स बताने वाला हूँ उनकी, तो आपके लिए वीडियो किसी काम का भी नहीं है। इसलिए मैंने अपने थंबनेल में भी बिगनर्स लिख दिया है, जिससे आपको किसी भी तरह का कोई डाउट ना रहे। आपको ये ना लगे कि व्यूज़ बढ़ाने के लिए मैं कुछ भी थंबनेल में लिख देता हूँ और वीडियो में ऐसा नहीं होता, वीडियो में कुछ और ही दिखाता हूँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। मैं जितने भी वीडियोस बनाता हूँ मैं हमेशा थंबनेल में वही चीज़ लिखता हूँ जो मेरे वीडियोस होते हैं, चाहे व्यूज़ कम आए, पर मैं हमेशा रियलिटी और फैक्ट्स बताता हूँ। तो इसलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ब्लॉगिंग की अच्छी खासी नॉलेज है तो आपके लिए ये वीडियो किसी काम का नहीं है। ये सिर्फ मेरे उन भाइयों के लिए वीडियो है जो बिल्कुल बिगनर्स है और वो चाहते हैं कि हमें ये पता लगे कि ब्लॉगिंग से पैसे किस तरह कमाए जाते हैं। पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और वेलकम है आपका techno vedant चैनल में। मेरे पास मैक्सिमम कमेंट्स आते हैं कि भाई हमें गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल गया और हमारी अर्निंग नहीं हो रही। सबसे पहले तो आप ये डिसाइड करो कि क्या आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल चाहिए, सिर्फ आप इसलिए ब्लॉग बना रहे हैं या फिर आपकी अर्निंग होनी चाहिए। इन दोनों बातों में बहुत फ़र्क है। अगर आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल चाहिए तो उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप अप्रूवल ले सकते हो। पर अर्निंग के लिए आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, वो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जल्दबाजी रहती है गूगल एडसेंस के अप्रूवल के लिए। सबसे पहले तो आपको ये समझ आना चाहिए कि हमें अपने ब्लॉग को कैसे एक्सटेंड करना है जिससे आपके ब्लॉग का ट्रस्ट लेवल बढ़े और उसके अंदर ट्रैफिक आए, व्यूअर्स ऐड हो, आपके ब्लॉग को वो देखना पढ़ना पसंद करे, तभी आपको गूगल एडसेंस के अप्रूवल से बेनिफिट होगा। या फिर आप जो भी एड नेटवर्क यूज़ करना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सबसे पहला पॉइंट ही यही है कि फ्रेंड्स, जो अर्निंग होती है वो गूगल एडसेंस के थ्रू होती है। जब भी कोई हमारी वेबसाइट में जाता है तो उसको वही एड दिखाई देती है जो उसने थोड़ी देर पहले इंटरनेट पे सर्च करा होता है। गूगल इस चीज़ का ध्यान बहुत रखता है कि किसका किस चीज़ पे इंटरेस्ट है और वो कौन सी वेबसाइट पे जा रहा है, उसको उसी से रिलेटेड एड दिखाई जाए। मैं आजकल आईफोन 12 के बारे में पढ़ रहा हूँ और मैं जिस वेबसाइट को भी ओपन करता हूँ उसी वेबसाइट के अंदर आईफोन 12 की एड आ जाती है, उसकी प्री बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है। ठीक वैसे ही आपकी ब्लॉगिंग के अंदर भी आके जो भी एड पे क्लिक करेगा वो इसी पर्पज से क्लिक करेगा क्योंकि उसका इंटरेस्ट उसी प्रोडक्ट पे है जिसको उसने सर्च करा है या जो उसके बारे में जानना चाहता है। तो गूगल एडसेंस या इससे रिलेटेड जितने भी एड नेटवर्क होते हैं वो इसी तरह से काम करते हैं, इसलिए लोग आपकी एड्स पे आके क्लिक करते हैं और जैसे ही आपकी एड पे क्लिक होती है तो वहाँ से आपकी अर्निंग शुरू हो जाती है। तो इसलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो अपनी वेबसाइट के अंदर, चाहे WordPress है या Blogger है, उसके अंदर आप ट्रैफिक लाना सीखो, कंटेंट डालना सीखो, जिससे सामने वाले का ट्रस्ट और गूगल का ट्रस्ट आपके ऊपर बढ़ जाए। सेकंड पॉइंट आता है एफिलिएट मार्केटिंग। इसके ऊपर भी मैं काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ, आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा कि एफिलिएट मार्केटिंग से भी अर्निंग होती है, पर उसमें गूगल एडसेंस के अप्रूवल ना ही लो तो अच्छा है, क्योंकि अगर आपने कोई एफिलिएट प्रोडक्ट डाला है पाँच सौ रुपये का और उसके अंदर आपने गूगल एडसेंस की एड लगाई है तो डेफिनेटली उस प्रोडक्ट को सर्च करते हुए मैं आपकी वेबसाइट में आऊँगा और वो प्रोडक्ट मैं आपकी वेबसाइट में सर्च कर रहा हूँ और उससे रिलेटेड ही मेरे को गूगल एड्स में उसी प्रोडक्ट की एड दिख गई और उसमें रेट आपके रेट से थोड़ा कम होगा तो मैं उस एड पे क्लिक करके वहाँ से उसे परचेज कर लूँगा। तो इसलिए जब भी आप एफिलिएट मार्केटिंग यूज़ करें तो आप कभी भी गूगल एडसेंस का यूज़ बिल्कुल ना करें। और थर्ड पॉइंट है जिससे आप ब्लॉगिंग में अर्निंग कर सकते हैं, वो है स्पॉन्सर पोस्ट। आपका ब्लॉग जब धीरे धीरे ग्रो करने लग जाएगा, गूगल एडसेंस की ऐड लगा रहे हैं या फिर आप एफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हैं, आपको ईमेल आने लग जाएंगे आपके ब्लॉग के अंदर स्पॉन्सर पोस्ट के। अब मैं आपको नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बताता हूँ जिससे आप ब्लॉगिंग से अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। और ये चीज़ मैंने काफ़ी ब्लॉग में देखी है, कितने लोगों ने क्या करा फ्रेंड्स, जिसको जो भी जिस चीज़ की भी नॉलेज है उसने उसके ऊपर कोर्स बना दिया। आप पीडीएफ भी यूज़ कर सकते हैं कोर्स बनाने के लिए या फिर वीडियो का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैक्सिमम मैंने वीडियोस देखे हैं, पीडीएफ फाइल्स बहुत कम देखी है। लोगों ने अपना ब्लॉग बना दिया जिसके अंदर 20 से 25 कोर्स ऐड कर दिए। ना तो उसमें गूगल एडसेंस की ज़रूरत है, ना ही एफिलिएट मार्केटिंग की ज़रूरत है, बस उसके अंदर एक पेमेंट मेथड गेटवे लगा दिया जिसके थ्रू जो भी कोर्स को परचेज करेगा तो पूरा 100% प्रॉफिट उसी के पास जाएगा जिसने उस कोर्स को अपलोड करा है अपने ही ब्लॉग के अंदर। और इसकी मार्केटिंग भी बहुत आप इजीली कर सकते हैं, Instagram मार्केटिंग कर सकते हैं, गूगल एड्स के थ्रू अपने ब्लॉग को प्रमोट कर सकते हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचे कि आप कौन-कौन से कोर्सेज किस रेट में प्रोवाइड कर रहे हैं। और उसके बाद जब आपके पास लोग वो कोर्स परचेज करेंगे, ट्रस्ट लेवल बढ़ेगा, तो डेफिनेटली वो आपकी माउथ पब्लिसिटी करेंगे, जिसके बाद आपको किसी भी एड नेटवर्क को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह के काफ़ी सारे ब्लॉग्स होते हैं जो अपने ही कोर्सेज को अपने ब्लॉग में डाल देते हैं और उसके बाद उसे आप परचेज कर लो और लाइफ टाइम एक्सेस मिलता है। व्हाट्सएप की फैसिलिटी देते हैं कि अगर आपको किसी भी तरह की कोर्स में दिक्कत आ रही है वो आपको उसी समय क्लियर कर देंगे। तो ये चीज़ भी आप कर सकते हो अगर आपको नॉलेज है। मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ, जो मोस्टली मैंने कोर्सेज देखे वो Camtasia, Filmora, After Effect, digital marketing, इस तरह के कोर्सेज देखे जिन्होंने अपनी वेबसाइट में अपलोड करके 1500, 2000, 1800 ये प्राइस रखा हुआ है। आजकल तो एनिमेशन के कितने सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनको सीखने के लिए अगर आप बाहर भी कहीं जाएंगे ब्लेंडर टाइप के, तो फ्रेंड्स वहाँ पे 50, 60, 70,000 तक आपसे चार्ज करेंगे, पर आप उन कोर्सेज को ढाई तीन हज़ार में ईजिली परचेज कर सकते हैं और आपको लाइफ टाइम उसमें एक्सेस भी मिलेगा। अभी तक मैंने आपके साथ 4 पॉइंट डिस्कस करे जिससे आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं ब्लॉगिंग के थ्रू। अब पांचवा पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके अंदर सच्ची में इतना कैलिबर है, आपको पता है कि आप इस तरह के इतने सारे ब्लॉग्स बना सकते हैं, एसईओ की अच्छी खासी नॉलेज है, तो ईजिली आप अपने ब्लॉग को बेच भी सकते हैं और उससे फ्रेंड्स हज़ारों नहीं लाखों रुपए मिल जाते हैं। जब किसी को ये पता लग जाता है कि इस ब्लॉग में इतना ट्रैफिक आता है, इतनी अच्छी अर्निंग है, तो उसके बाद आप उसे अगर बेचना चाहें तो बेच सकते हैं। काफ़ी लोग इसी तरह से करते हैं, अपनी पूरी टीम बिठा रखी है। स्टार्टिंग तो हमेशा ज़ीरो से ही होती है, पर जब धीरे धीरे ग्रो होता है उनकी टीम 15-20 ब्लॉग क्रिएट करती है, एसईओ करती है, रैंक करवाती है, एक अच्छी पोजीशन में लेके चली जाती है उस ब्लॉग को और उनको लाखों रुपए में बेचा जाता है। ये बहुत एडवांस चीज़ हो गई, पर आपको समझाने के लिए मुझे ये बताना था। आपको ब्लॉग इसलिए नहीं बनाना कि आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल चाहिए, आपको ब्लॉग इसलिए बनाना है कि लोगों का ट्रस्ट आपके ब्लॉग के ऊपर बैठे, फिर आप गूगल एडसेंस का अप्रूवल लो। जल्दबाजी में आप पहले अप्रूवल ले लोगे, जब ब्लॉग में ट्रैफिक ही नहीं आएगा तो आपकी अर्निंग कहाँ से होगी। तो इसलिए अर्निंग के लिए ट्रैफिक होना बहुत ज़रूरी है और उस ट्रैफिक के लिए आपकी ऑडियंस का ट्रस्ट आपके ब्लॉग के ऊपर बैठना हद से ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इन पॉइंट्स का आप बिगनिंग में ही, शुरू में ही ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आने वाले कुछ सालों में आप अच्छी तरह ग्रो कर जाएंगे। आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।